यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करिए।
बच्चों आज हम लेके आए हैं क्लास टेंथ के आठवें भाग को। यदि आपने इससे पहले वाली भागों की वीडियो नहीं देखा है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर लिंक मिल जाएगा। चलिए बच्चों, पहला नंबर सवाल आज का क्या है, अर्थात सत्तर नंबर सवाल को पढ़ते हैं। चलिए बच्चों, कह रहा है एक पावर हाउस प्रतिदिन नौ हज़ार छः सौ मेगावाट घंटा वैद्युत ऊर्जा, ऊर्जा जो दिया बेटा, ऊर्जा, ऊर्जा बोले तो डब्लू, ये हमारा सत्तर नंबर सवाल बच्चों, जिसमें डब्लू नौ हज़ार छः सौ, नौ हज़ार छः सौ मेगा वाट, वाट को डब्लू से, ठीक है, और आवर एस से घंटा हो है, ठीक है, है। और प्रतिदिन एक दिन में कितने घंटा होता बच्चों, एक दिन में जो होता है चौबीस घंटा होता, मतलब चौबीस आवर होता है वन डे में, वन डे में। और कह रहा है तब इसकी क्षमता बताइए, क्षमता क्या है, पी, ये ज्ञात करना है क्षमता, ठीक है, ये क्षमता जो है हमें ज्ञात करना है। तो उसके लिए हम आपको एक फार्मूला बता रहे हैं बच्चों, क्या है फार्मूला, P बराबर W बटे टी, ये होता है फार्मूला। क्या होता है, P बराबर W बटे टी। तो P बराबर W, W का मान कितना है नौ हज़ार छः सौ और T की वैल्यू कितना है चौबीस। बच्चों जब इसे आप भाग दोगे तो आएगा चार सौ, कितना आ जाएगा चार सौ, ठीक है, चौबीस चौको छियानवे, ठीक है, तो चार सौ वाट मेगा वाट होगा, क्या होगा मेगा वाट। तो यह है आंसर, इसे आप नोट कर लो। चलिए बच्चों इकहत्तर नंबर सवाल को पढ़ते हैं। क्या कह रहा है इकहत्तर नंबर सवाल, कह रहा है एक वैद्युत मोटर में 440 वोल्ट पर, तो विभव दिया है बच्चों 440 वोल्ट, और कह रहा है 10 एम्पियर की धारा, आई की वैल्यू दिया है बच्चों 10 एम्पियर, और आगे कह रहा है यदि मोटर की क्षमता दक्षता, दक्षता कितना बच्चों ये दिया है 80%, कितना दिया है 80%, तो 10 मिनट में समय दिया, टाइम कितना दिया है 10 मिनट, तो बच्चों 10 मिनट में 40 मीटर ऊंचाई, ऊंचाई कितना दिया है बच्चों 40 मीटर। भैया ये ऊंचाई है, क्या है ऊंचाई है, समय है, क्या है ये समय है, और ये धारा है, और ये विभव है। इतना चीज़ हमें बच्चों दिया गया है क्वेश्चन में। और कह रहा कितनी, अब उसको सवाल को पढ़िए बच्चों कि 40 मीटर की ऊंचाई पर टंकी कितना जल मतलब उसमें जा सकता है। 40 मीटर ऊंचाई पर टंकी में कितना जल मतलब द्रव्यमान पानी का, ठीक है। अगर जल कहे तो समझ लो वजन द्रव्यमान कितना हम चढ़ा सकते हैं यदि जी की वैल्यू कितनी है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये जो है त्वरण है। तो बच्चों आइए इस सवाल को कैसे हम करेंगे। सबसे पहले हम इस सवाल में डब्लू निकालेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, डब्लू पहले आप निकालिए। आइए पहले निकालेंगे ऊर्जा। पहले हम क्या निकालेंगे बच्चों, ऊर्जा। ऊर्जा कैसे निकालेंगे आइए देखते हैं। तो उसके लिए हम आपको फार्मूला बताते हैं, डब्लू बराबर वी आई टी. क्या होगा बच्चों फार्मूला, डब्लू बराबर वी आई टी. तो डब्लू वी कितना दिया है 440, देख लो विभव दिया है 440 और धारा कितना दिया है 10 एम्पियर और समय कितना दिया बच्चों 10 मिनट। इस मिनट को सेकंड में आप बदलिए, तो 10 मिनट को अगर हम सेकंड में बदलें बच्चों, सेकंड में तो 60 से गुणा कर देना बच्चों। क्या करोगे, 60 से गुणा कर देना, तो ये हो जाएगा, समझिए कितना हो जाएगा, चार चार एक जीरो दो जीरो तीन जीरो चार जीरो, चार जीरो इसमें लगा दो, गुणे में छः रहने दो भाई, छः लिख दो, एक दो तीन चार, चार इसमें लगा दिया, गुणे में छः रहने दो। ये आ गया जूल में मेरा ऊर्जा। इसको आगे सॉल्व करने की ज़रूरत अभी नहीं है। इसके बाद क्या होगा बच्चों, बहुत ध्यान से देखिएगा। इसके बाद हम निकालेंगे स्थितिज ऊर्जा। क्या निकालेंगे बच्चों, स्थितिज ऊर्जा निकालेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, अब आइए दक्षता निकालते हैं। दक्षता किसका निकालेंगे, दक्षता का, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। किसका निकालेंगे बेटा, ये हम ये निकालेंगे हम डब्लू का। तो डब्लू का मान क्या होगा, तो दक्षता जो है उसे हम ये मान लेना कि डब्लू का कितना परसेंट है बच्चों, अस्सी परसेंट। ऐसे निकालेंगे बेटा, डब्लू जो है उसका अस्सी परसेंट। तो बच्चों इसे हम डब्लू डैश से प्रदर्शित करेंगे। डब्लू का मान कितना है, फोर फोर कितना जीरो है भाई, चार जीरो है, लगा दिया चार जीरो गुणे छः है और गुणे अस्सी परसेंट। बच्चों जब परसेंट आएंगे सौ लगाएंगे नीचे, याद रखना। तो एक जीरो से ये, एक जीरो से ये कट जाएगा। तो डब्लू डैश कितना जाएगा, फोर फोर कितना जीरो है, एक दो तीन, तीन जीरो है और गुणे और आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस गुणे में लिख लीजिएगा, ये भी जूल में है, ठीक है। ये आपका दक्षता आ गया। अब इसके बाद बच्चा हम आपको फार्मूला बताने जा रहे हैं जो दक्षता होता है। इसका एक फार्मूला होगा एम जी एच। क्या होगा बच्चों, एम जी एच ये होगा। अब यहाँ मान रखिए, इसका मान कितना है बच्चों, फोर फोर जीरो जीरो, तीन जीरो है बच्चों। कितना जीरो है, तीन जीरो। तो यहाँ पर आपका तीन जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो तीन जीरो गुणे अड़तालीस बराबर एम, एम की वैल्यू निकालना है, जी की वैल्यू दिया है दस, देख लीजिए दस। और हाइट कितना दिया बच्चों, हाइट दिया है चालीस, कितना दिया है चालीस। तो एक काम करिए, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और चार से ये कट जाएगा, चार एक कम चार, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, तो कितना आया फोर फोर जीरो गुणे बारह बराबर एम। तो एम बराबर कितना हो जाएगा बेटा, बारह का जीरो में गुणा करेंगे जीरो हो जाएगा, और बारह चौक अड़तालीस का आठ हासिल लगा चार, बारह चौक अड़तालीस चार बावन, कितना हो जाएगा बावन। तो बच्चों जो ये इसका आंसर है कितना है कि बावन अस्सी किलोग्राम। तो ये जो है इसका आंसर है, इसे आप नोट कर लो। चलिए बच्चों बहत्तर नंबर सवाल को देखते हैं, क्या कह रहा है कि 440, ठीक है, वोल्ट, तो यहाँ पर भी विभव दिया है 440 वोल्ट, वह 5 एम्पियर की धारा, आई की वैल्यू कितना दिया है 5 एम्पियर की धारा का मोटर जो है 40 मिनट, कितना दिया है 40 मिनट, 40 मिनट तक 80 परसेंट कितना दिया बच्चों, दक्षता इसमें दिया है, क्या दिया है दक्षता 80 परसेंट दिया है। चलिए तो वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक में बदल देता है, वह कितने किलोग्राम का जल, कितने किलोग्राम का दर, मतलब एम निकालना है बच्चों यहाँ पर, ठीक है, ये जल का मात्रा है। और कह रहा है चालीस मीटर ऊंचाई, ऊंचाई कितना है तो सॉरी साठ मीटर है, कितना बच्चों साठ मीटर ऊंचाई पर चढ़ा देगा। और जी की वैल्यू कितना है दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो सबसे पहले इस समय को किसमें बदलोगे बेटा, किसमें बदलोगे, आइए यहाँ पर हम बदल देते हैं। यहाँ पर जो आपका ये समय है इसको आपको चेंज करना होगा सेकंड में, तो चालीस में साठ का गुणा कर दो तो वो सेकंड में बदल जाएगा, गुणा मत करना भी आगे काटने के काम में आ जाएगा। तो बच्चों हम आपको एक फार्मूला बताने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। कौन सा है, ऊर्जा का, क्या बच्चों ऊर्जा, वैद्युत ऊर्जा, क्या डब्लू बराबर होगा वी आई टी, ये होगा। तो डब्लू, वी का मान कितना है बच्चों, वी की वैल्यू कितना है चार सौ चालीस, आई का मान कितना है पाँच एम्पियर, ठीक है, आई का मान पाँच एम्पियर है, इंटू समय, समय कितना दिया है ये देखिए चालीस गुणे साठ, चालीस गुणे साठ, ऐसे रहने दो जूल में, ठीक है। अब आइए दक्षता निकालते हैं, क्या निकालते हैं हम, दक्षता, दक्षता, तो इसको मान लो डब्लू डैश है, तो अब, अब इसको मान लो डब्लू गुणे अस्सी परसेंट। अब यहाँ मान रखो बच्चों, डब्लू का मान कितना है फोर फोर जीरो गुणे पाँच गुणे चालीस गुणे साठ, और गुणे उसी में अस्सी भी हो जाएगा, परसेंट हटाएंगे तो सौ लगा देंगे, तो एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। तो डब्लू डैश का मान कितना आएगा, फोर फोर जीरो गुणे, अब ये हो जाएगा पाँच गुणे चालीस गुणे आठ, ये बचेगा जूल में। क्या बचेगा बच्चों, जूल में। अब यहाँ पर एक हम आपको और फॉर्मूला बताने जा रहे हैं, डब्लू डैश बराबर फार्मूला होगा एम जी एच। क्या होगा फार्मूला, एम जी एच। तो डब्लू डैश का मान कितना है, चार सौ चालीस गुणे पाँच गुणे चालीस गुणे आठ, ठीक है। छः भी तो है बच्चों, छः छूट गया, चालीस, तो आठ छंग अड़तालीस लिख दो। क्या देखो छः भी तो है, तो आठ छंग अड़तालीस, तो यहाँ अड़तालीस कर दो, अड़तालीस, आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस, ठीक है। चालीस के बाद अड़तालीस, ये फोर्टी एट है, ठीक है, अड़तालीस हो जाएगा ये। और इंटू हाइट, हाइट कितना है, नहीं नहीं अड़तालीस हो गया, इधर इधर हो गया अड़तालीस। अब इसके बाद लगाओ बराबर, क्या लगेगा, बराबर एम निकालना है, जी का मान दस दिया है और हाइट दिया है साठ, ठीक है। अब इस कंडीशन में ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, अब ये वाले जीरो से ये जीरो कट जाएगा, बचेगा क्या, चार चार गुणे पाँच गुणे चार गुणे अड़तालीस बराबर। चलिए बच्चों यहाँ पर क्या होगा, अब हम देख लीजिए, थोड़ा सही कर दिया इसको हमने, अड़तालीस कर दिया है, ठीक है, अब सही है। अब एम बचा, अब गुणे क्या बचा, छः बचा, ठीक है। अब छः से इसे काट सकते हैं, छः कम छः या आठ छः अड़तालीस, तो छः अट्ठे अड़तालीस, आठ आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब आइए थोड़ा सा हम यहाँ देख लेते हैं, तो बताइए क्या है, चार चार गुणे पाँच गुणे चार गुणे आठ बराबर एम। तो एम बराबर क्या हो जाएगा बेटा, सबका गुणा कर दो। तो कैसे गुणा करोगे बच्चों, आठ चौक बत्तीस, चार चार गुणे, अब इसमें करो आठ के आठ सोलह, सोलह आठ चौक बत्तीस, बत्तीस लिख दो गुणे पाँच, पाँच गुणे बत्तीस। अब पहले काम करो चौवालीस को ऐसे रहने दो, पाँच का पाँच दूनी दस, दस का जीरो हासिल लगा एक, पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, तो ये तो सोलह गुणे हो जाएगा। अब इसका यहाँ पर गुणा करो, सोलह चौको चौंसठ, भाई सोलह चौको चौंसठ, चौंसठ का चार हासिल लगा छः, सोलह चौको चौंसठ, चौंसठ और छः सत्तर, एक जीरो यहाँ लगा दो, तो ये कितना आ गया, गया किलोग्राम, ये आ गया बेटा सत्तर चालीस किलोग्राम जो आ चुका है, ये आंसर है बच्चों, इसे आप नोट कर लो। चलिए बच्चों तिहत्तर नंबर सवाल को देखते हैं। इस सवाल में क्या कह रहा है, इस सवाल में कह रहा आठ किलो वाट सामर्थ्य वाले एक इंजन, बच्चों आठ किलो वाट सामर्थ्य वाला, तो पावर इसका दिया है आठ किलो वाट को वाट में बदलो, एक हज़ार से गुणा कर दो, ये वाट में बदल जाएगा, ठीक है। एक इंजन अस्सी मीटर ऊंचाई, तो हाइट इसका दिया है अस्सी मीटर, ठीक, ऊंचाई पर स्थित एक टंकी, एक पानी की टंकी जिसकी दक्षता है 40 किलो लीटर। तो बेटा ये आयतन दिया है ना, क्या दिया है? आयतन। चलिए बच्चों आगे क्या कह रहा है, कह रहा है इसके बाद एक पानी की टंकी की दक्षता 40 किलो, जिसे हम लोग एम मान लेंगे, द्रव्यमान 40 किलो लीटर। बच्चों 40 किलो लीटर, तो किलो को लीटर में बदलो बच्चों तो हो जाएगा 40 किलो की वैल्यू होती है 1000, तो 1000 लीटर द्रव्यमान हो गया। तो भरने में लगा समय, समय मतलब टाइम ज्ञात करना है, और जो जी की वैल्यू दिया है वो दिया है 10 मीटर पर सेकेंड। तो बच्चों हम आपको एक फार्मूला बता दे रहे हैं शक्ति का। किसका फार्मूला बच्चों? शक्ति का फार्मूला जो होता है वो आपको ये बताया गया है, P बराबर W बटे टी। तो बच्चों W का एक फार्मूला होता है, W बराबर हम आपको बता दें एम जी एच होता है। ये मान रखो T को इधर भेज दो, इसको नीचे लगा दो पहले बच्चों, T बराबर हो जाएगा P। भाई समय को इधर दे दिया, P को नीचे लगा दिया, ऐसे हो गया, ठीक है। अब डब अब इसके बाद W का मान रखो, W का मान क्या है? एम जी एच बटे पी। तो बच्चों M की वैल्यू कितनी है? चालीस गुणे एक हज़ार, जी की वैल्यू दस है और एच की वैल्यू है अस्सी बटे पी का वैल्यू कितनी है? आठ गुणे एक हज़ार, एक हज़ार से एक हज़ार, आठ कम आठ, आठ दहाम अस्सी। तो समय कितना आ गया बच्चों? चालीस गुणे दस गुणे दस। तो जब आप गुणा करोगे तो चार लगा कितने जीरो, तीन जीरो लगा दो और सेकंड लिख दो, तो आपका आंसर आ जाएगा बच्चों, नोट कर लो। चलिए बच्चों चौथा नंबर सवाल को पढ़ते हैं, क्या कह रहा है। 240 वोल्ट विभव कितना दिया बच्चों? 240 वोल्ट, ये जो है विभव है, क्या है? विभव दिया है 240 वोल्ट व 5 एम्पियर की धारा कितना दिया है? 5 एम्पियर की धारा कितना दिया है? 5 एम्पियर की धारा पर कार्य करने वाले एक वैद्युत मोटर की दक्षता, दक्षता कितना दिया है बच्चों? दिया है 80%। और क्या है इसके द्वारा ऊंचाई, ऊंचाई दिया, देखिए इसके द्वारा 60 मीटर की ऊंचाई कितना दिया है? 60 मीटर की ऊंचाई तक एक घंटे में कितना पानी, समय दिया है, एक घंटे में कितना पानी चढ़ाएगा बच्चों? एक घंटा, टी का मान दिया, एक घंटा में कितना सेकंड होता है एक आवर में, समझिएगा एक आवर में होता है छत्तीस सौ सेकेंड। कितना होता है? क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होता है, फिर साठ मिनट को साठ सेकंड में बदलना है, फिर साठ से गुणा करोगे साठ गुणे साठ छत्तीस सौ आ जाएगा। और इसके बाद बच्चों देखिए, इसके बाद कह रहा कितना पानी चढ़ाया जाएगा, एम की वैल्यू पूछ रहा है, पानी की मात्रा ये है मतलब जल। और कह रहा है यदि जी की वैल्यू दिया हो कितना, दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो चलिए बच्चों इसे हम सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले हम फार्मूला लिखेंगे। फार्मूला क्या होता है बच्चों, डब्लू बराबर ऊर्जा का वी आई टी. आइए फार्मूले को हम मिक्स कर दे रहे हैं, ठीक है। कैसे मिक्सिंग फार्मूला इस बार बना देते हैं। ये डब्लू बराबर होता है, ये दक्षता होता है। एक काम करो पहले दक्षता निकाल लेते हैं। क्या निकालेंगे पहले, इसके बाद हम दक्षता, दक्षता तो डब्लू डैश बराबर डब्लू गुणे अस्सी परसेंट, ऐसे ही तो होगा। डब्लू डैश बराबर अस्सी, क्या है बेटा, डब्लू मान वी आई टी गुणे अस्सी परसेंट है ना, तो अस्सी बटे सौ होगा, होगा कि नहीं सौ, तो एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, बाकी मान रखो। अब वी का मान कितना है दो सौ चालीस, देख लो बच्चों वी का मान दो सौ चालीस, आई की वैल्यू पाँच है और टी की वैल्यू कितनी है छत्तीस सौ गुणे आठ बटे दस, एक जीरो से एक जीरो कट गया। अब बचा क्या मेरे पास वो लिख दो, क्या बचा बेटा मेरे पास, चौबीस गुणे छत्तीस सौ, अब ये पाँच ये एक आठ, आठ पंच चालीस किनारे कर दे रहे हैं, ये है जूल। तो मान लिया इसको अभी ये काम आएगा, इसको आप नोट कर लो, ठीक है, इसको ऐसे रहने दो। आप एक फार्मूला हम आपको और बता दे रहे हैं, डब्लू डैश बराबर फार्मूला होता है एम जी एच होता है, यही मान यहाँ रख दो इस डब्लू की जगह, तो एम जी एच बराबर हो जाएगा टू फोर गुणे three six double zero into four zero. M की वैल्यू निकालना है, जी की वैल्यू दस है, हाइट कितना है साठ मीटर बराबर two four into three six double zero into four zero. तो बच्चों एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, अच्छे से काटो बच्चों, छः कम छः छंग छत्तीस, एक जीरो, ठीक है। अब बताइए एम बराबर क्या बचा, टू फोर इंटू साठ बचा, छः छंग छत्तीस, एक जीरो लगा साठ गुणे चार। अब इनका आप गुणा करके यहाँ लिख दीजिए, क्या आएगा बच्चों, आइए गुणा करते हैं। बच्चों जब गुणा करोगे तो आएगा इसका आंसर पाँच हज़ार सात सौ साठ किलोग्राम, ये आएगा आपका आंसर बच्चों, इसे आप नोट कर लो।
चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर पचहत्तर पढ़ते हैं। क्या कह रहा है पचहत्तर नंबर क्वेश्चन? कह रहा आपके घर में विद्युत कटौती के आवश्यक है विद्युत आपूर्ति के लिए बारह वोल्ट की बैटरी, विभव दिया है बारह वोल्ट और दिया है धारा आई की वैल्यू दिया है एक सौ पचास एम्पियर प्रति घंटा। ठीक बच्चों, प्रति घंटा, तो इसका मतलब बेटा प्रति घंटा का मतलब इसमें समय है बच्चों, समय भी है, एम्पियर प्रति घंटा, समझना मेरी बात, घंटा समय से जो है भाग दिया गया है। मेरी बात समझिएगा। आप लोग एक पावर की फार्मूला पढ़े होंगे, क्या होता है बेटा, P बराबर वी आई, पढ़ा होगा ना, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? तो चलिए कुल वाट निकाल लो पहले, कुल वाट, कुल शक्ति निकालो पहले। कुल शक्ति कैसे निकालोगे बच्चों, P बराबर, देखिए सवाल में देखिए उसमें कह रहा है साठ वाट का पंखा, साठ वाट का पंखा और सौ वाट का बल्ब, सौ वाट का बल्ब जोड़ो बेटा इसको, तो सौ वाट का है ना ये, हाँ तो टोटल कितना आएगा साठ और सौ वाट, ये हो जाएगा सौ वाट नहीं बच्चों चालीस वाट है, कितना है ये चालीस वाट है, चालीस वाट। बच्चों इनको जोड़ो, साठ और चालीस सौ वाट हो जाएगा। ठीक है, इस फार्मूले में आप मान को रखिए पहले। तो बच्चों P की वैल्यू कितनी है सौ वाट, V की वैल्यू कितनी है बारह वोल्ट और I की वैल्यू कितना एक सौ पचास प्रति घंटा। तो ये जीरो से बच्चों एक जीरो कट जाएगा, T इधर आएगा दस, दस नीचे चला जाएगा, तो बारह गुणे पंद्रह बटे दस नीचे आ जाएगा, क्या आ जाएगा दस नीचे आएगा। तो इसे हम पाँच से काट सकते हैं, आइए काटते हैं पाँच से। तो पाँच दूनी दस, एक काम करो पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच दूनी दस, अब दो से काटेंगे दो एक कम दो, भाई पाँच दूनी दस, पाँच तिहाई पंद्रह, तो तीन गुणे दो बचा, अब दो से काट दो एक कम दो छंग बारह, ठीक है छः त्रिक अट्ठारह, कितना बचा छः त्रिक अट्ठारह, एच माने आवर, तो कितने घंटे चलेगा बच्चों अट्ठारह आवर, मतलब अट्ठारह घंटे चलेगा। नोट कर लो बच्चों।
दोस्तों यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करिए। और भी अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, तो हम उस पर बहुत ही जल्द से जल्द वीडियो को बनाएंगे। चलिए धन्यवाद।